वीडियो लाइक जरूर कर लिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंट सब्सक्राइब कर लिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे हैं यूटूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज यह वा कोशन देख रहे हैं उनका सपस्टी करन देख रहे हैं और पूरा डिटियल एनलेसिस भी करते हैं तो इस सीरीज में हमने 11 नंबर का चैप्टल स्टार्ट किया था जिसमें हम 1905 से लेकर 1909 तक के घटना करम देख रहे थे तो इसकी कुछ प्रिश्ण हमने सॉल्ट भी किये अब कुछ और प्रिश्ण बाकी है जिनको आज हम देखेंगे तो चली स्टार्ट करते हैं प्रिश्ण दिया गया है निम्लिखेत घटनाओं को काल करम के अनुसार व्यवस्थित करना है तो कुछ घटनाएं दी गई है रंपा विद्रो इटली परिथोपिया की जीत बोर य बोर का युद हुआ था तो पहले दूसरा आ जाएगा दूसरा इसमें ही दिया गया ऑप्शन टी में तो ऑप्शन टी से ही उत्तर हो जाएगा तो सबसे पहले इटली पर इथोपिया की जीत 1890 और इसके बाद बोर युद हुआ था इसके बाद चौथा नंबर जापान की पर जीत हुई और फिर रंपा विद्रो सबसे अंत में आ जाएगा रंपा विद्रो आइए इसका इस्पस्टी करन देखते हैं तो इस प्रकार से गर आपसे एक या दो बन जाएंगे तो आप किलियर कर लेंगे इसको एलिमिनेट करके आंसल निकाल लेंगे इतोपिया की ज आप जाएगा बोर युद्ध के बारे में इसके बाद रूस पर जापान की जीत हुई थी 1905 में फोर्थ वाला जो आप्शन दिया गया है तो 1905 आ जाएगा तो चौथे नंबर पर तीसरे नंबर पर आ जाएगा फोर्थ वाला आप्शन जापान की जीत ने यूरूपी अजनसी में अलूरी सीता राम राजू ने किया तो एक्जाम में ये प्रशन भी पूछा गया है कि रंपा बिद्रो का जो नेतरत है वो कौन थे नेतरत करता कौन थे नेतरत किस ने किया था तो इसका नेतरत किया था सीता राम राजू ने अलूरी सीता राम राजू ने जो इसको याद रखना है आई आगे बढ़ते हैं अगला प्रिशन देखते हैं अगला प्रिशन दिया गया है साथ वे नंबर का प्रिशन है भारत निमलेकेट में से कौन भारत की स्वतंता संग्राम के दोरान क्रांतिकारी आंदोलनों की बैद आलुष्णा नहीं है कुछ आलु सकते थे कि सभी इंसा के लिए सक्षम नहीं है तो इनमें से बताना है कि कौन सा कोट सही है केवल दूसरा पहला और दूसरा पहला और तीसरा और तीसरा तो यहाँ पर सही उत्तर आप्शन है केवल दूसरा कथन सही दिया गया है पहला और तीसरा कथन जो है बैद आलुष् ये दोनों बैद आलोशना है क्योंकि प्रश्ण में तो यही पूछा गया है कौन सी बैद आलोशना नहीं है तो केवल दूसरा सही है ठीक है लेकिन अगर आप से पूछने कौन सी बैद आलोशना है तो पहला और तीसरा हो जाएगा अंसर तो प्रश्ण को तोड़ा सा ध्यान उन्होंने जन्ता को एक जुट करने के लिए काम किया और बड़े समुह में काम किया तो ऐसा नहीं था जब सवतनता संग्राम चल रहा था तो बड़े समुह नहीं थे छोटे-छोटे समुह में काम हो रहा था जन्ता को एक जुट तो कर रहे थे लेकिन छोटे-छोटे समुह म साशक अंग्रेजों की खिलाब ससस्त्र क्रांती में विश्वास करने वाले समु इस रहणी में आते हैं राजनेतिक समु मुख्य रूप से बंगाल महाराष्ट बिहार संयुक्त प्रांत और पंजाब में केंद्रित थे कई समु पूरे भारत में बिक्रे हुए थे इस प्रका सके ताकि उसका प्रभाव ज्यादा पड़े तो असंगट समू थे यह चीज थी वहाँ पर कथन एक और तीन रिवॉल्यूशनरी आंधुलन की बैदालोशना है वे हिंसा को सतंतता प्राप्त करने का साधन बानते थे कतन दूसरा गलत दिया गया है क्योंकि वे लोगों के बड़े जन समू को एक जुट करने में आसमरते थे किलियर है तो यही चीज आपको प्रिश्णे में भी बताई गई है आयोप आपको सारे पॉइंट किलियर हो गए होंगे आईए आगे वट्टे अगला प्रिश्णे देखते हैं अगला प्रिश्णे दिया गया है निमलिखित में से कौन उग्रवादी राश्रुबाद के विकास के कारण थी आपने पहले पढ़ा था जो उग्रवादी थे एक उदारवादी थी तो आप पहले प्रिवियस प्रि उपलब्दियों के साथ साथ moderate के तरीकों से असंतोस तीसरा गतन दिया गया है सिक्षा के विकास का प्रभाव और जागरुकता और विरुजकारी में ब्रद्दी तो यहां पर बताना है कि सही कोट कौन सा है यहां पर यह तीनों ही कथन सही है क्योंकि क्या था जो गृबादी यह लोग तो जागरुकता फैल रही थी सिक्षा तो क्या करती है जागरुकता तो लाती है और साथी साथ क्या रहो था अब जब जागरुकता थी और इन्होंने देखा कि जो अंग्रेज है वो अपने जो सेना है कहीं पर भी जो नियूक्तिया है वो किसको देते हैं बादी राष्ट बाद के विकास के कारण बने यहां पर सही उत्तर आप्शन दी हो चाहेगा आईए इस पस्टी करण देखते हैं यह एसास की बिट्रिस आशन की वास्पिक प्रकती सोशक थी और यह की बिट्रिस भारस सरकार ज्यादा जीतने के बजाए जो अस्तित्वा में थी उसे भी चीन रही थी ठीक है ना तो यह इसका एक कारण था आत्म विस्वास और आत्म सम्मान की ब्रद्दी होने लगी थी जब लोग सिक्षित हुए तो उनमें आत्म सम्मान की भाबना आई कि देको हम भी इतने ही सिक्षे थे हमको भी यही वाला काम मिलना चाहिए त उनको बड़े पद मिलने चाहिए क्या होता था जो भारती होते थे उनको बिल्कुल छोटे पद दे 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 थे ठीक है जो बिल्कुल चतुर्द स्रेणी के पद होते हैं वो दे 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 थे और प्रतम स्रेणी के पदों पर भारतियों की नियुक्ति नहीं करते थे उन पर कि प्रेज साथ सकोते थे जो वहां से बुलाते थे वहीं अपने हाँ से उनको कर देते थे तो जब लोग सिक्षेत हुए उनमें जागुता फैली तो ने यह समझ में आया तो इंसारी चीजों को क्या हुआ फिर उनमें रास्ट बाद की भावना का विकास भी हुआ अंतरास्टी प्रभाव और घटनाय जोनोंने स्वेथ यूरोपिय वर्चस्व के मिथक को द्वस्त कर दिया इनमें सामिल थे जापान का हुदय एक एसी आई डेस एक और योगिक सक्ती के रूप में तो बाहर के देसों से भी प्रेंडा ली इटिली पर इवी सीनिया यानिकी इथोपिय प्रेंडा की जीत एक उन्होंने देखा कि छोटे चोटे चोटे राज्य क्या है अपने आपको स्वतंत्त कर रहे है किसके आधार पर संगतन की आधार पर रास्टबाद की आधार के पर स्वतंत होना है तो यह सारी चीजैं जब प्रतिकलिया का प्रभाव पड़ा उपलब्धियों के साथ-साथ मौडरेट की तरीकों से असंतोस भी था करजन की प्रतिक्री आत्मक नीतियां जैसे कलकत्ता निगामा धिनिया माया 1899 में आधिकारिक राज धिनिया मागया 1904 में बार्तिय विश्विध्याला धिनिया माया 1904 में और बंगाल का विभाजन ये तो सबसे बड़ा कारण था उग्रवादियों के लिए ठीक है बंगाल का विभाजन हुआ 1905 में तो लोगों में काफी ज़्यादा असंतोस पहला विचार के एक उग्रवादी संप्रदाय कास्ते तो जगा और एक प्रिसिक्षित नेतत्यों का उध्वाद तो ये सारे कारण है उग्रवादी रास्टबाद के विकास के है यूप आपको सारी चीज़े किलिएर होंगी इस में से कुछ भी आजाएगा तो आप से बन जाएगा कैसे अभी प्रिष्ण पूछ ले आई होप आप चाप बनना चाहिए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा option है यानि कि पहला सही है तीसरा सही है और चौथा सही है दूसरा गलत दिया गया जनता की चमता पर अब विस्वास इसका सिधान्त नहीं था आईए इस पस्टी करण देखते हैं चरंपंती विचारधारा बेदेशी सासन से ग्रणा जनता की चमता पर विस्वास इसलिए दूसरा का थन गलत है जनता की चमता पर विस्वास था इसलिए चरंपंती विचारधारा जन में ले रही थी लक्षे के रूप में सुराच चौर प्रशन है जिनको हम अगले वीडियो में देखेंगे तब तो के लिए आप से भी चानल के साथ जोड़े रहें वीडियो को लाइक जरू करते हो दोस्तों के साथ भी शेयर करें इसके अलावा स्टेडी फॉर्सेबल सर्विसेज के अगर किसी भी पेट गुरूप से जुणना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन को फॉलो कर सकते हैं कॉन्टेक्ट नमबर आपको दिये गए हैं तो पर कॉल करके आप इंफोमेशन ले सकते हैं नोडिफिकेशन जारी कर दिया है बियो की विकैंसी जल्दी आपको देखने को मिलेगी यूपीपीसी एक्जाम और इसके अलावा यूपी तो पीट्री का नोडिफिकेशन आई चुका है तो पीटि भी आपका एक्जाम होगा और साथ ही साथ यूपी तरफल सी पीटी जिन्होंने प्रीवियस दिया है दोचार बाइस वाला जिनके पास स्कोर कार्ड है वो इस बार एक्जाम दे सकते हैं जूनियर असिस्टेंट का दोचार तेज की विकेंसी आ चुकी है तो इसका फॉर्म भी फिल कर दें इनके पास 2022 का स्कोर कार्ड है तो ये सारे जो एक्जाम हैं इनके लिए अगर आप ट्रक्टेस क्वेस्ट, स्ट सीरीज, स्टेडी, मटेरियल कुछ भी लेना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्चन में दीगए कांटेक नबर पर कॉल करके इंफोर्मेशन ले सकते हैं थैंक यू फॉर वाचिंग इस वीडियो, मिलेंगी नेक्स वीडियो में थैंक यू सो मच